नमस्कार दोस्तों, पंत पड़ाव में आप सभी का स्वागत है। आज kahaniyokasafarnama में श्री शेखर जोशी जी की लिखी कहानी दाज्यू। तो चलिए शुरू करते हैं। मगर शुरू करने से पहले एक छोटी सी दरखास्त उन सभी से जो आज पहली बार पंत पड़ाव में आए हैं। पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में भूल जाएंगे आप। तो चलिए शुरू करते हैं। चैक से निकलकर बाईं ओर जो बड़े साइन बोर्ड वाला छोटा कैफ़े है, वहीं जगदीश बाबू ने उसे पहली बार देखा था। गोरा चिट्टा, नीली शफाक आंखें, सुनहरी बाल और चाल में एक अनोखी मस्ती, पर शिथिलता नहीं। कमल के पत्ते पर फिसलती हुई बूंद की सी फुर्ती। आंखों की चंचलता देखकर उसके उम्र का अनुमान केवल नौ दस वर्ष ही लगाया जा सकता था और शायद यही उसकी उम्र रही होगी। अधजली सिगरेट का एक लंबा कश खींचते हुए जब जगदीश बाबू ने कैफ़े में प्रवेश किया तो वह एक मेज से प्लेटें उठा रहा था और जब वे पास ही कोने की टेबल पर बैठे तो वह सामने था, मानो घंटों से उनकी उस स्थान पर आने वाले व्यक्ति की प्रतीक्षा कर रहा हो। वह कुछ बोला नहीं, हाँ नम्रता प्रदर्शन करने के लिए थोड़ा सा झुका और मुस्कुराया भर था, पर उसके इसी मौन में जैसे सारा मेन्यू समाहित था। सिंगल चाय का ऑर्डर पाने पर वह इस बार पुनः मुस्कुराकर चल दिया और पलक मारते ही चाय हाजिर थी। मनुष्य की भावनाएं बड़ी विचित्र होती हैं। निर्जन एकांत स्थान में निसंग होने पर भी कभी-कभी आदमी एकाकी अनुभव नहीं करने लगता। इस एकाकीपन में भी सब कुछ कितना निकट है, कितना अपनापन है। परंतु इसके विपरीत कभी-कभी सैकड़ों नर नारियों के बीच जनरवमय वातावरण में रहकर भी सूनेपन की अनुभूति होती है। लगता है जो कुछ है वह पराया है, कितना अपनत्वहीन। पर यह अकारण ही नहीं होता। इस एकाकीपन की अनुभूति इस अलगाव की जड़ें होती हैं, विछोह या विरक्ति की किसी कथा के मूल में। जगदीश बाबू दूर देश से आए हैं, अकेले हैं। चैक की चहल पहल, कैफ़े के शोरगुल में उन्हें लगता है सब कुछ अपनत्वहीन है। शायद कुछ दिनों रहकर अभ्यस्त हो जाने पर उन्हें वातावरण में अपनेपन की अनुभूति होने लगे, पर आज तो लगता है यह अपना नहीं, अपनेपन की सीमा से दूर, कितना दूर है। और तब उन्हें अनायास ही याद आने लगते हैं अपने गांव पड़ोस के आदमी, स्कूल कॉलेज के छोकरे, अपने निकट शहर के कैफ़े होटल।
चाय शाब। जगदीश बाबू ने राखदानी में सिगरेट झाड़ी। उन्हें लगा इन शब्दों की ध्वनि में वही कुछ है जिसकी रिक्तता उन्हें अनुभव हो रही है और उन्होंने अपनी शंका का समाधान कर लिया। क्या नाम है तुम्हारा? मदन। अच्छा मदन, कहाँ के रहने वाले हो? पहाड़ का हूँ बाबूजी। पहाड़ तो सैकड़ों हैं, आबू, दार्जिलिंग, मसूरी, शिमला, अल्मोड़ा। तुम्हारा गाँव किस पहाड़ में है? इस बार शायद उसे पहाड़ और ज़िले का भेद मालूम हो गया। मुस्कुराकर बोला, अल्मोड़ा शाब अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में कौन सा गाँव है? विशेष जानने की गरज से जगदीश बाबू ने पूछा। इस प्रश्न ने उसे संकोच में डाल दिया। शायद अपने गाँव की निराली संज्ञा के कारण उसे संकोच हुआ था, इसलिए टालता हुआ सा बोला, वह बहुत दूर है शाब, अल्मोड़ा से पंद्रह बीस मील होगा। फिर भी नाम तो होगा ही, जगदीश बाबू ने ज़ोर देकर पूछा। डोटियाल गाँव, वह सकुचाता हुआ सा बोला। जगदीश बाबू के चेहरे पर पुती हुई एकाकीपन की शाही दूर हो गई और जब उन्होंने मुस्कुराकर मदन को बताया कि वे भी उसके निकटवर्ती गाँव के रहने वाले हैं तो लगा जैसे प्रसन्नता के कारण अभी मदन के हाथ से ट्रे गिर पड़ेगी। उसके मुँह से शब्द निकलना चाहकर भी ना निकल सके। खोया खोया सा वह मानो अपने अतीत में फिर लौट लौट कर देखने का प्रयत्न कर रहा हो। गाँव, ऊँची पहाड़ियाँ, नदी, इजा, बाबा, दीदी, भूली, दाजू। मदन को जगदीश बाबू के रूप में किसकी छाया निकट जान पड़ी? इजा? नहीं, बाबा। नहीं, दीदी। भूली? नहीं, दाजू। हाँ, दाजू। दो चार दिनों में मदन और जगदीश बाबू के बीच अजनबीपन की खाई दूर हो गई। टेबल पर बैठते ही मदन का स्वर सुनाई देता, दाजू जय हिंद। दाजू आज बहुत ठंड है। दाजू क्या यहाँ भी हूँ पड़ेगा? दाजू आपने तो कल बहुत थोड़ा सा खाना खाया। और तभी किसी ओर से बॉय की आवाज़ पड़ती और मदन उसकी आवाज़ की प्रतिध्वनि के पहुँचने से पहले वहाँ पहुँच जाता। ऑर्डर लेकर फिर जाते जाते जगदीश बाबू से पूछता, दाजू कोई चीज़? पानी लाओ। लाया दाजू। दूसरी टेबल से मदन की आवाज़ सुनाई देती। मदन दाजू शब्द को उतनी ही आतुरता और लगन से दोहराता जितनी आतुरता से बहुत दिनों के बाद मिलने पर माँ अपने बेटे को चूमती है।
कुछ दिनों बाद जगदीश बाबू का एकाकीपन दूर हो गया। उन्हें अब चेक, कैफ़े ही नहीं, सारा शहर अपनेपन के रंग में रंगा हुआ सा लगने लगा। परंतु अब उन्हें यह बार बार दाजू कहलाना अच्छा नहीं लगता। और यह मदन था कि दूसरी टेबल से भी दाजू। मदन, इधर आओ। दाजू शब्द की आवृत्ति पर जगदीश बाबू के मध्यम वर्गीय संस्कार जाग उठे। अपनत्व की पतली डोर अहम के तेज धार के आगे टिक न सकी। दाजू, चाय लाऊं? चाय नहीं, लेकिन ये दाजू दाजू क्या चिल्लाते रहते हो दिन रात? किसी की प्रेस्टीज का ख्याल भी नहीं तुम्हें। जगदीश बाबू का मुँह क्रोध के कारण तमतमा गया। शब्दों पर अधिकार नहीं रह सका। मदन प्रेस्टीज का अर्थ समझ सकेगा या नहीं, यह भी ध्यान उन्हें नहीं रहा। पर मदन बिना समझाए ही सब कुछ समझ गया। मदन को जगदीश बाबू के व्यवहार से गहरी चोट लगी। मैनेजर से सिर दर्द का बहाना कर वह घुटनों में सिर दे कोठरी में सिसकियाँ भर भर कर रोता रहा। घर गाँव से दूर ऐसी परिस्थिति में मदन का जगदीश बाबू के प्रति आत्मीय प्रदर्शन स्वाभाविक ही था। इसी कारण आज प्रवासी जीवन में पहली बार उसे लगा जैसे किसी ने उसे इजा की गोदी से, बाबा की बाहों से और दीदी के आंचल की छाया से बलपूर्वक खींच लिया हो। परंतु भावुकता स्थायी नहीं होती। रो लेने पर अंतर की घुमड़ती वेदनाओं को आँखों के राह बाहर निकाल लेने पर मनुष्य जो भी निश्चय करता है, वे भावुक क्षणों की अपेक्षा अधिक विवेकपूर्ण होते हैं। मदन पूर्वतः काम करने लगा। दूसरे दिन जाते हुए अचानक ही जगदीश बाबू की भेंट बचपन के सहपाठी हेमंत से हो गई। कैफ़े में पहुंचकर जगदीश बाबू ने इशारे से मदन को बुलाया, परंतु उन्हें लगा जैसे वह उनसे दूर दूर रहने का प्रयत्न कर रहा हो। दूसरी बार बुलाने पर ही मदन आया। आज उसके मुँह में न वह मुस्कान थी और ना ही उसने क्या लाऊं दाजू कहा। स्वयं जगदीश बाबू को कहना पड़ा, दो चाय, दो ऑमलेट। परंतु फिर भी लाया दाजू कहने की अपेक्षा लाया शाप कहकर वह चल दिया। मानो दोनों अपरिचित हों। शायद पहाड़िया है। हेमंत ने अनुमान लगाकर पूछा। हाँ, रूखा सा उत्तर दे दिया जगदीश बाबू ने और वार्तालाप का विषय बदल दिया। मदन चाय ले आया था। क्या नाम है तुम्हारा लड़के? हेमंत ने एहसान चढ़ाने की गरज से पूछा। कुछ क्षणों के लिए टेबल पर गंभीर मौन छा गया था।
जगदीश बाबू की आँखें चाय की प्याली पर ही झुकी रह गईं। मदन की आँखों के सामने विगत स्मृतियाँ घूमने लगी। जगदीश बाबू का एक ऐसे ही दिन नाम पूछना, फिर, दाजू, आपने तो कल थोड़ा ही खाया और एक दिन किसी की प्रेस्टीज का ख्याल ही नहीं रहता तुम्हें। जगदीश बाबू ने आँखें उठाकर मदन की ओर देखा। उन्हें लगा जैसे वह ज्वालामुखी सा फूट पड़ेगा। हेमंत ने आग्रह के स्वर में दोहराया, क्या नाम है तुम्हारा? बॉय कहते हैं शाब मुझे। संक्षिप्त सा उत्तर देखकर वह मुड़ गया। आवेश में उसका चेहरा लाल होकर भी अधिक सुंदर हो गया था। बस इतनी ही थी ये कहानी दाजू। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए सफ़र में एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।